एलो माई डियर फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं जाज आपको जैटको की जो जिनियर एंजिनियर की रिक्रूट मेहंड है उसमें इलेक्ट्रिकल के रिलेटेड एक टोपिक है डिस इस बैटरी सिस्टम उसके मोस्ट इंपोर्टन्स MCQ बताने वाला हूँ और उसके साथ ही एद में आपको डिफरेंट टाइप्स के MCQ है जैसे बैटरी सिस्टम है कितनी टाइप्स की बैटरी एवेलेबल है और उसकी करेक्टिस्टिक्स क्या होती है उन सब के मोस्ट इंपोर्टन्स टाइप्स के क्वेस्टन आंसर भी बताने सकते हैं तो चलिए अब हमारे first mcq से हम स्टाट करते हैं यहां पर हमारा first mcq है these two batteries have connected in देखिए यहां पर मैंने एक figure बताई है इसमें battery 1 and battery 2 दो बैटरी किस में connected है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा यह दोनों बेटरी है वो सिरीज में connected है लेकिन यहाँ पर देखिए दोनों का positive terminal एक का positive और दूसरे बेटरी का positive दोनों एक साथ connect किये है इसलिए दोनों बेटरी है हमारी parallel में connect होगी यहाँ पर हमारा answer है B उसके बाद जो next question देखे number of cell connected in series provide A जब number of cell हम series में connect करते है यहाँ पे देखिए मैंने series connection आपको दिखाया है और series connection में हम देखते है तो हमारा resistance है r is equal to r1 plus r2 plus r3 plus plus rn तक जाता है तो यहाँ पे हम series में connect करते है जब 1,2,3,4,5,6 ऐसे cell एक साथ series में connect करते है तो कौन सी capacity बढ़ती है तो यहाँ पे हमारी voltage 6 होगा वो हमारा higher होगा और voltage की capacity बढ़ती है जब series में connect करते है तब आप यहाँ पे इस figure पे भी देख सकते है उसके बाद जो next question है number of cell connected in parallel provide यहाँ पे हम cell को parallel में connect करते है वन बाई वन,1,2,3 तो यहाँ पे हमारा किया है किसकी capacity बढ़ेगी जब हमने question number 2 देखा तो उसमें series में connection करते है तो हमारी voltage बढ़ता है तो यहाँ पे हमारा क्या होगा answer है high current carrying capacity current बढ़ता है हमें सब जानते हैं और series और parallel connection होता है उस तरह से उसके बाद जो next question देखे तक capacity of a battery is expressed in terms of जो battery की capacity हो हम किस terms में express करते है तो यहाँ पे हमारा answer है C, ampere hours में हम battery को define करते है उसके बाद जो next question देखे which of the following cell has the highest voltage इन में से कौन से cell में highest voltage होते है तो यहाँ पे हमारा answer है B lithium होगा वो उसमें सबसे highest voltage होगा उसके बाद जो next question देखे which of the following cell has the lowest voltage सबसे कम voltage की सेल में होगा तो यहाँ पे हमारा answer है D mercury में सबसे कम voltage होता है उसके बाद जो next question देखे when ampere hours is equal to when ampere hours is equal to कितना होता है तो यहाँ पे हमारा आंसर है d छत्री सो कुलम लेकिन वो किस तरह से आता है तो उसका भी expression में ने यहाँ पे समझेया गया है कि 1 hour is equal to 1 ampere multiply by 3600 second is equal to हम ampere को कुलम पर second में convert करते हैं तो हमारी दोनों second है हो cancel हो जाएंगे second second और हमारा आंसर होगा 3600 कुलम उसके बाद जो next question है in real case the charging current for 200 ampere hour battery would be क्या होगा तो यहाँ पे हमारा answer है 20 to 20 ampere लेकिन वो किस तरह से आता है देखिए वो हमारा rating हम expression में इस फोम में बताएंगे जो charging current है 120 ampere hour battery है तो यहाँ पे हमारा answer है किस तरह से मिलता है 20 ampere क्योंकि उसमें 2 percentage या इतना losses होता है इसलिए हमारा answer होगा 22 22 ampere answer होगा ए उसके बाद जो next question देखे which of the following battery is generally used in electrical power station electrical power station में कौन सी battery use की जाती है तो यहाँ पे हमारा answer है C lead acid battery हम use करते हैं उसके बाद जो next question है in addition the negative plate is made for addition cell में negative plate किस की बने ली होती है तो iron की बने ली होगी उसके बाद जो next question देखे the capacity of a lead acid cell does not depend on its जो lead acid cell की capacity है इन में से किन के उपर depend नहीं रहती तो यहाँ पर answer है C rate of charge charge के rate के उपर depend नहीं रहती उसके बाद जो next question देखे when a lead acid battery next question है during charging the specific gravity of the electrode of a lead acid battery जब charging दरह में least lead acid battery की जो electrode gravity है specific gravity हो क्या होगी तो यहाँ पर अमारा answer है B increase होगी specific gravity increase होती है उसके बाद जो next question देखे trickle charger of a storage battery helps to trigger charger storage battery में किस तरह से help करता है तो यहाँ पर हमारा answer है D keep it fresh and fully charge के लिए use किया जाता है उसके बाद जो next question है on over charging a battery over charging होता है तब क्या होता है तो यहाँ पर हमारा answer है D none of the above इन में से कोई भी include नहीं होगा उसके बाद जो next question देखे battery are charged by any of the above बेटरी सब तरह से charge हो सकती है rectifier से होती है engine generator set से होती है motor generator set से भी बेटरी को हम charge कर सकते है उसके बाद जो next question देखे the following indicate that battery on charge has attained full charge जब बेटरी full charge होती है तो कौन तरह सा indicate हमें दिखाई देता है तो यहाँ पर हमारा answer है D all of the above color of electrode guessing a specific gravity सब इसमें include होते है उसके बाद जो next question देखे to prevent local action in battery only blanks is used in electron यहाँ पर क्या होता है तो हमारा answer होगा भी distillated water का हम यूज़ करते है electrode के लिए उसके बाद जो next question है ampere hover capacity of an industrial battery is based on blank hours discharge इंडस्ट्री में हम जब यूज़ करते हैं तो उस battery की जो discharge hours होती हो eight hours होती है यहाँ पर हमारा answer है ए उसके बाद जो next question है which of the following battery is used for aircraft एरक्राफ्ट ने इन में से कौन सी battery यूज़ की जाती है तो यहाँ पर हमारा answer है भी nickel ion battery काम यूज़ करते हैं उसके बाद जो next question है the electrode for a battery must be जो electrode होता है तो यहाँ पर हमारा battery electrode कौन सा होता है तो यहाँ पर answer है हमारा c a good conductor of electricity उसके बाद जो next question देखे secondary cell are secondary cell क्या होता है यहाँ पर हमारा answer है both a and b lead acid cell and alkaline cell दोनों इसमें include होते हैं उसके बाद जो next question देखे cell are connected in series in order to जब cell को हम series में connect करते हैं तो क्या होता है first second question आगे है इसमें तो यहाँ भी हमारा answer है a increase the voltage rating voltage rating को increase करता है capacity of dry cell is dry cell की capacity क्या है तो यहाँ पर हमारा answer होगा a more when it is supplied current for intermediate periods उसके बाद जो next question देखे the current in a chemical cell is a movement of जो current का होते हो है chemical cell में उसकी movement क्या होती है तो यहाँ पर हमारा answer है b positive and negative ion उसके बाद जो next question देखे which of the following primary cell has a lowest voltage जो देखे यहाँ पर मैंने primary cell बोला है तो primary cell कौन सा होगा यहाँ पर हमारा answer है c mercury होता है उसके बाद जो next question देखे which of the following primary cell has the highest voltage primary cell बोला है तो primary cell को आपको यहाँ त्यान में रखना है तो यहाँ पर हमारा answer है c lithium होगा उसके बाद जो next question देखे फ्यूवल सेल कंवर्ड ब्लैंक्स एनलजी इंटू इलेक्टिकल एनरजी फ्यूवल सेल किस में कंवर्ड करता है तो यहाँ पर हमारा answer है d chemical energy को electrical energy में conversion करता है दोस्तो इस वीडियो में मैंने आपको जेटको के related DC systems के most important 29 mcq बताया है और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ connect रहे है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो उसे like करे, share करे और subscribe करे Thank you for watching my video